Welcome back to my channel. फिर से हाजिर है आपके लिए एक नया यूज़फुल और इंटरेस्टिंग वीडियो लेके। तो कैसे हैं आप लोग? आशा है अच्छे होंगे। तो आपको हमारे वीडियो कैसे लगते हैं प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अच्छे लगते हैं ये छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक्स के वीडियो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स में। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए आज का ये छोटा सा वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो हमारी टिप्स है वो इस तरह के कॉपी या बुक्स को लेके है। जब भी हम पढ़ाई करते हैं और आजकल तो गर्मियां हैं तो पंखा कूलर ये तो चालू ही रहते हैं और ऐसी कंडीशन में इनके जो पेज है वो बहुत उड़ते हैं। समझ में नहीं आता क्या करें कि इसके जो पेज वगैरह हैं वो उड़े नहीं और बार बार इनको हम हाथ से सही करते हैं तो फिर हमारी जो पढ़ाई है या जो भी वो डिस्टर्बेंस होता है। क्योंकि आप देख रहे हैं कि पंखा अगर चालू करके अगर हम कुछ लिख रहे हैं या पढ़ रहे हैं तो पेज हमारे कितने उड़ते हैं। तो तो इसके लिए एक बहुत ही छोटी सी ट्रिक आपको यूज़ करनी है और वो ट्रिक क्या है ये हम आपको आगे बताएंगे। बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है, इसमें ज़्यादा हमें कुछ भी नहीं करना है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है और आपका ये काम जो है वो आसान हो जाएगा। तो चलिए बताते हैं कि वो ट्रिक क्या है। तो आपको लेना है एक बालों में लगाने वाली क्लिप और जहाँ भी आप कुछ लिख रहे हैं या पढ़ रहे हैं तो आपको इस पेज पे इस क्लिप को लगा के और उसको फिक्स कर देंगे। बहुत ये आराम से लग जाती है, कोई दिक्कत नहीं होती है, पेज वगैरह भी कोई डिस्टर्ब नहीं होते हैं इससे। और आप देख सकते हैं अब आप कितनी भी लिखाई करें, पढ़ाई करें, कुछ भी करें, आपकी जो कॉपी है, बुक है, उसका जो पन्ना है वो पलटने वाला नहीं है। बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है और इस तरह की पिन तो हर घर में मिली जाती। तो आशा है आपको ये जो ट्रिक है हमारी ज़रूर पसंद आई होगी। बढ़ते हैं अगली ट्रिक की तरफ। अगली जो ट्रिक है वो भी बहुत सिंपल सी है, पढ़ाई से रिलेटेड ही है। इस तरह की जो स्केल होती है वो हर घर में होती है क्योंकि बच्चे जो होते हैं उनको इस चीज़ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और इसके जो ऊपर के जो नंबर होते हैं वो ज़्यादा यूज़ करने की वजह से ये मिट जाते हैं। तो अगर ये मिट जाते हैं तो फिर ये स्केल जो है वो हमारे किसी काम की नहीं होती है, क्योंकि मेन जो काम होता है वो इसी नंबरों का होता है, क्योंकि इसमें इंच सेंटीमीटर के जो निशान होते हैं उससे ही मार्क करके हम चीज़ ड्राइंग कर अपने ड्रॉ करते हैं। तो ये चीज़ें बहुत काम की होती है। ये मिट जाए तो पूरी स्केल जो है वो ख़राब हो जाती है। तो इसके लिए हमें लेना है एक सेलो टेप। आप चौड़ा वाला ही आपको लेना है, अगर आपके पास चौड़ा नहीं है तो आप पतले वाले जो है वो दो ले सकते हैं और इसके ऊपर इस टेप को हमें चिपका देना है। और बस इसको जितना ये बड़ा है उसके हिसाब से इसको कट कर लेना है। तो आप देख सकते हैं जो नंबर हैं वो आपके मिटेंगे भी नहीं और आपके जो ये जो स्केल है, इसके ऊपर ये टेप चिपकने से ये स्केल है वो काफ़ी मजबूत भी हो जाएगी। तो बहुत छोटी सी ट्रिक है लेकिन बेहद काम आने वाली है। और अब न स्कूल खुलने वाले हैं और बच्चों की ये जो नई नई चीज़ें हैं वो सब लेके आएंगे उनको पढ़ाई करने के लिए। तो आप इस तरह से स्टार्टिंग में ही करके रख दें तो स्केल जो है आपकी पूरी साल चल जाएगी और वो ख़राब नहीं होगी। एक्स्ट्रा जो है उसको पीछे आप मोड़ दें या फिर कट कर दें। तो आप देख सकते हैं ये टेप दिखाई नहीं दे रहा है और नंबर जो है वो क्लियर दिखाई दे रहे हैं और ये बिल्कुल भी मिटने वाले नहीं हैं। तो आशा है आपको ये छोटी सी ट्रिक हमारी ज़रूर पसंद आई होगी। तो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अगली जो ट्रिक है वो भी बहुत ज़्यादा काम आने वाली है और इसका जो सिरा है वो बार-बार खो जाता है क्योंकि टेप है, टेप का सिरा मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है और इसका एक बार सिरा चिपक जाए तो दूसरी बार जब इसको हम यूज़ करते हैं तो ये मिलता नहीं है। तो इस तरह से इसको करके और इसमें ये जो टेप है, सॉरी रबड़ है वो हमने लगा दी है। तो अब अगली बार जब इसका जो सिरा हमें ढूंढने में कोई परेशानी नहीं होगी। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। अगली जो ट्रिक है वो भी टेप से रिलेटेड ही है, क्योंकि आपने अभी देखा है कि इसका जो सिरा है वो ढूंढने में, इसका जो छोर है वो ढूंढने में कितनी ज़्यादा हमें दिक्कत होती है। तो इसको ढूंढने का भी एक बहुत ही सिंपल सा तरीका है। ये ट्रिक आप फॉलो करके देखेंगे तो आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं होगी। तो क्योंकि इसका जो सिरा है वो एक बार अगर ये चिपक जाए तो उसको ढूंढना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है और हमें इसकी टेप की ज़रूरत तो बार-बार पड़ती है, क्योंकि अब नई-नई कॉपी किताबें आएंगी उसमें हम कवर चढ़ाएंगे तो ये जो टेप है इसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी और इसका सिरा बार-बार खो जाएगा तो हमें बार-बार इसको ढूंढना पड़ता है। तो इसके लिए हमें लेना है एक रबर। इसको आप अपने उंगली या अंगूठे में लगा लें। मेरे पास ट्राइपॉड टूट गया था तो एक हाथ से मैं मोबाइल पकड़ी हूँ तो इसकी वजह से बड़ी दिक्कत हो रही है। तो इसको आप इस तरह से आप अंगूठे में या उंगली में लगा लें और टेप के ऊपर आप इस तरह से रगड़ेंगे तो आप इसका जो छोर है जहाँ से ये चिपकता है, मतलब इसकी जो स्टार्टिंग जहाँ से टेप की होती है वो ए, रबर की वजह से टकरा टकरा के निकल आएगी और आपको पता चल जाएगा कि ये कहाँ से इसको हमें ओपन करना है। तो ये बहुत छोटी सी ट्रिक है लेकिन बेहद काम आने वाली है। तो आशा है आपको ये ज़रूर पसंद आई होगी। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट ट्रिक की तरफ। अगली ट्रिक भी बहुत ज़्यादा काम आने वाली है और ये है फ्रिज से रिलेटेड, क्योंकि गर्मियाँ बहुत ज़्यादा हो रही हैं और ऐसे में फ्रिज पे फ्रिज पे बहुत ज़्यादा लोड पड़ रहा है। लेकिन फ्रिज को अगर हम बहुत ही ट्रिक के ज़रिए अगर हम इसको चलाएंगे तो जो बिजली का बिल है वो भी काफ़ी कम हो जाएगा, क्योंकि आपने देखा होगा फ्रिज पे ये लिखा होता है, सारी इसमें चीज़ें लिखी होती हैं कि हमें किस, कैसे करके फ्रिज को यूज़ करना है। और जैसे गर्मी है तो हमें किस पे चलाना है, सर्दी है तो किस पे चलाना है, और बरसात है तो हमें किस किस कितने उस पे चलाना है, ये सारी चीज़ें इस पे लिखी होती हैं। तो इसको आप पढ़ के और इसके हिसाब से आप अपने फ्रिज को अगर एडजस्ट करेंगे तो जो आपका फ्रिज है वो अच्छे से चलेगा और उसका जो बिजली का बिल है उस पर भी आपका लोड नहीं बढ़ेगा, यानी कि वो भी बहुत ही कम आएगा। तो आशा है ये छोटी सी जानकारी आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो और अपना जो फ्रिज है वो भी आप उसमें भी जो चीज़ें हैं वो कम रखें, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा भर के अगर हम फ्रिज में चीज़ें रख देते हैं, फ्रिज यानी ओवरलोड हो जाता है, तो उससे भी जो बिजली का बिल है वो ज़्यादा होता है, क्योंकि फ्रिज पे लोड पड़ता है ये। तो उसी हिसाब से आप अपने फ्रिज में सामान रखें कि जितना ज़रूरी हो उतना ही सामान रखें, अनावश्यक चीज़ें फ्रिज में भर के ना रखें। तो इससे लोड कम रहेगा और आपका जो बिजली का बिल है वो काफ़ी कम आएगा। इसकी रबड़ भी है जो साइड की, वो भी आप चेक करते रहें, कहीं ये ढीली तो नहीं हो गई है, इसमें से जो अंदर की जो गैस है वो बाहर तो नहीं निकल रही है। तो ये सारी चीज़ें आप आप अगर ये चेक करते रहेंगे तो आपका जो फ्रिज है वो बहुत ही अच्छे से वर्क करेगा। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, तो ये आपको रेगुलर चेक करती रहनी चाहिए। और फ्रिज की जो रबड़ है उसकी भी रेगुलर सफाई करते रहें, क्योंकि उसमें भी कचरा और चींटियाँ वगैरह, कॉकरोच के अंडे वगैरह इकट्ठे हो जाते हैं, तो वह भी बहुत ही ज़्यादा ख़राब काम हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको थोड़ी सी ध्यान रखनी है। तो बढ़ते हैं अगली ट्रिक की तरफ। अगली जो ट्रिक है वो है मग को लेके। ये प्लास्टिक का जो मग्गा हम लेके आते हैं, यानी कि जो लोकल लेके आते हैं, वो उसकी जो प्लास्टिक होती है वो थोड़ी ख़राब होती है। वैसे ये मिल्टन का मग है, ये बहुत ही अच्छा रहता है, इसकी प्लास्टिक अच्छी होती है, थोड़ा महंगा आता है। और महंगी चीज़ आपने दे सुनी होगी ना कहावत कि महंगा रोए एक बार और सस्ता रोए बार बार, यानी कि जो सस्ती चीज़ होती है वो बहुत ज़्यादा टिकाऊ नहीं होती है। आप महंगी चीज़ एक बार ख़रीद लेंगी तो वो सालों साल चलेगी। तो आपको अगर आपके पास अगर बजट है तो आप थोड़ी अच्छी चीज़ ही लें, लेकिन बाई चांस ऐसा होता है कि कोई चीज़ हमें अच्छी लगती है मार्केट से और हम सस्ती वाली भी ख़रीद लाते हैं। तो जब भी आप प्लास्टिक का जो मग है वो दस बीस रुपये वाला यानी सस्ती वाली प्लास्टिक का अगर आप लेके आते हैं तो वो जल्दी टूट भी जाता है, और वो जल्दी ना टूटे तो उसके लिए आपको क्या करना है, फ्रिज में, फ्रीजर में मग्गे को आप दो तीन घंटे के लिए रख दें। इससे क्या होगा, उसकी जो प्लास्टिक है वो अच्छी थोड़ी टाइट हो जाएगी और मजबूत हो जाएगी। तो उसकी वजह से जो आपका मग्गा है वो जितना चलता है उससे थोड़ा ज़्यादा चल जाएगा। तो इस तरह से आप ये छोटी सी ट्रिक यूज़ करके आप देखेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी देर के लिए रख दिया था और अब उसको मैंने निकाल के और अब मैं इसको यूज़ करूँगी। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.